वेलकम आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल हेल्पर CUET preparation में। इस वीडियो में मैं यूनिवर्सिटी रिव्यू करने वाला हूँ Hindustan Institute of Technology and Science का। इस वीडियो में बताऊंगा कि इस यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन कैसे होगा, placement कितना होता है छात्रों का, placement का परसेंटेज और फैसिलिटी क्या प्रोवाइड कराई जाती है, पूरी जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो में। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। हमेशा की तरह किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी का रिव्यू करने से पहले मैं आपको दिखाता हूं उससे जुड़ी हुई कुछ कैंपस फोटो। तो सबसे पहले देख लेते हैं Hindustan Institute of Technology and Science का कैंपस फोटो। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का यहाँ पे मेन कैंपस का बिल्डिंग है ये हिंदुस्तान का, और काफ़ी सुंदर है। और भी काफ़ी सारी बिल्डिंग्स है जो कि मैं ज़्यादा नहीं दिखा सकता, कॉपीराइट का भी इशू रहता है। तो कुछ इस प्रकार से आपका दिखेगा जब आप जाएंगे यहाँ पे पढ़ने के लिए। अगर हम पूरे डिटेल की बात करें तो इंस्टीट्यूट का नाम है Hindustan Institute of Technology, इसको शॉर्ट में HITS short में बोला जाता है। अगर हम एस्टेब्लिशमेंट की बात करें, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 1985 में। ये एक डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है, यानी कि ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। अगर हम इसकी मान्यता की बात करें तो यहाँ पे मान्यता नैक से मिली हुई है, AICTE से अप्रूव्ड है, रिकग्नाइज किया गया है UGC के द्वारा। तो यहाँ से अगर हम अप्रूवल की बात करें तो ये हर जगह से अप्रूव्ड है, यानी कि यहाँ पे अगर आप पढ़ते हैं तो जो भी डिग्री लेते हैं या जो भी रिसर्च करते हैं वो 100% हर जगह पे वैलिड मानी जाएगी। अगर हम बात करें कोर्सेज़ के बारे में तो UG, PG and PhD level सभी प्रकार के यहाँ पे कोर्सेज़ होते हैं, जो भी प्रमुख कोर्सेज़ होने चाहिए। सिलेक्शन की बात करें तो डायरेक्ट भी एडमिशन हो जाते हैं मेरिट बेस पे भी, और CUET के जरिए कुछ एंट्रेंस एग्जाम के जरिए भी अन्य कोर्सेज में एडमिशन होते हैं। मैक्सिमम जो UG के कोर्सेज हैं इनके, उसमें आपके एंट्रेंस बेस्ड ही एडमिशन होगा, यानी कि CUET के जरिए ही एडमिशन होंगे UG के कोर्स में। अन्य कोर्सेज में जैसे कि MBA के अगर कोर्स की बात करें तो C MAT, JAT, MAT, CAT के थ्रू एडमिशन होगा, और अगर MTech की बात करें तो गेट। अगर स्टूडेंट नहीं मिलते हैं इन सब स्कोर्स के तो डायरेक्ट भी एडमिशन मिल सकता है। इसके लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट एक बार विजिट कीजिएगा, वहाँ पे चेक कर लीजिएगा किस प्रकार से 2024 में एडमिशन हो रहे हैं इस इंस्टीट्यूट में। अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे पिछले साल तक का दिखाया जा रहा है, इस साल कुछ अलग भी हो सकता है 2024 में। पिछले साल तक 925 था एप्लीकेशन फ़ी, अगले साल कम या ज़्यादा भी हो सकता है। एक बार ऑफिशियल वेबसाइट चेक कीजिएगा, एक साल पहले तक का ये डेटा है। अगर हम टॉप रिक्रूटर की बात करें कि कौन-कौन सी कंपनी यहाँ रिक्रूट करने के लिए आती हैं, तो जिसमें IDBI, Federal, Infosys, C S S, Crop, Amazon, Juspay जैसी कंपनियाँ आती है। और अगर हम फैसिलिटी की बात करें तो आप सारी फैसिलिटी आपको मिलेगी, लाइब्रेरी की, हॉस्टल की, ट्रांसपोर्टेशन की, बैंक की, क्लिनिक की, और जो भी बेसिक फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, जो अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराई जाती है एक यूनिवर्सिटी में, वो सारी फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिलेगी। इनफैक्ट हर एक स्टूडेंट को हॉस्टल भी यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाता है और काफ़ी अच्छी व्यवस्था भी यहाँ है।
अगर हम ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो ये है इनका ऑफिशियल वेबसाइट, ये है इनका नंबर। अगर कोई आपको कुछ पूछना है, कुछ क्वेरी करना है तो आप इन नंबरों पर कॉल करके भी क्वेरी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हिंदुस्तान यूनिवर्सिटी की Ranking की, जो कि अलग अलग प्रकार की मैं Ranking दिखाऊंगा। बेसिकली मैं फोकस करूंगा एन आई आर एफ 2023 Ranking पे। तो इंजीनियरिंग के हिसाब से बात की जाए तो 101 से 150 बैंड के बीच आता है। यूनिवर्सिटी कैटेगरी में भी 101 से 150 के बीच आता है। और अगर हम मैनेजमेंट कैटेगरी की बात करें जैसे एम बी ए कोर्स के लिए, तो ये भी 101 से 125 के बीच आता है। और 27 रैंक था आर्किटेक्चर में, 152 रैंक था इंडिया के अंडर इंजीनियरिंग कैटेगरी में। अलग अलग कैटेगरी में आप देख सकते हैं, एक 102 रैंक था मैनेजमेंट कैटेगरी में। और अलग अलग जो Ranking सिस्टम है जो कि एन आई आर एफ के बाद काफ़ी फेमस है, वो भी Ranking सिस्टम आप देख सकते हैं। सभी में आपको ये बेस्ट यूनिवर्सिटी की रैंक में इधर उधर मिलेगी, यानी कि टॉप 100 या टॉप 150 यूनिवर्सिटीज़ के लिस्ट में हर एक जगह पे इसका नाम देखने को मिलेगा। इनफैक्ट कई जगह पे आप इनका नेम टॉप 50 कॉलेजेस की लिस्ट में भी देख सकते हैं, यूनिवर्सिटी की लिस्ट में भी देख सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ के एक्रेडिएशन की, जो कि मिला हुआ है, रेट किया गया है rank second among the top private engineering institute in Chennai, rated triple A. तो चेन्नई का ये टॉप ट्रिपल ए कैटेगरी की Ranking वाली कॉलेज है, जो कि एक शहर के हिसाब से दिया गया है, जो इतना मैटर नहीं करता है। अगर हम यहाँ के placement की बात करें तो काफ़ी सारे स्टूडेंट से यहाँ पे जो मैं रिव्यू पढ़ रहा था इनके इंस्टीट्यूट के बारे में, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे बता रहे थे कि placement हो जाता है ठीक ठाक, 6 लाख, 5 लाख, 4 लाख तक का placement 70% के आसपास, 80% के आसपास स्टूडेंट को मिल जाता है उनके स्किल्स के हिसाब से। और यहाँ पे द हाईएस्ट मीडियम पैकेज की अगर हम बात करें, हाईएस्ट मीडियम पैकेज, तो वो था 15 लाख एल पी ए का। अगर हम टॉप रिक्रूटर की बात करें तो ये सब कंपनियां आती है, Amazon, Tech Mahindra, T C S, H C L, Tata Steel जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां भी यहाँ पे कैंपस विजिट के लिए आती हैं। तो मान के चलिए कि यहाँ पे placement के आपको भरपूर मौके मिलेंगे और यहाँ पे अच्छे placement होने की भी गारंटी हो सकती है अगर आप ठीक से पढ़ाई करते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो में आशा करता हूँ कि जो मैंने आपको जानकारी दी वो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। और भी किसी प्रकार का अगर इससे रिलेटेड कोई इशू होता है, आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। इसी तरह का यूनिवर्सिटी और college review देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। playlist में काफ़ी सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी का ऑलरेडी मैं रिव्यू कर चुका हूँ, उसे भी आप सभी चेक कर सकते हैं। playlist का नाम college review है, वहाँ पे आप 83 से भी ज़्यादा कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी का रिव्यू चेक पर कर पाएंगे। जैसे कि अगर हम एग्जांपल के तौर पे बात करूँ मैं तो C U Puducherry, C U Haryana, Central University of South Bihar, Banaras Hindu University, University of Allahabad और भी काफ़ी सारी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, जैसे राजीव गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, और भी काफ़ी सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी का मैं ऑलरेडी वहाँ रिव्यू कर चुका हूँ, जिसे आप playlist में जाके देख सकते हैं। और इस चैनल पे आपको CUET से रिलेटेड भी अपडेट दी जाएगी और ncet से रिलेटेड भी अपडेट दी जाती है। तो इन सारे प्रकार के अपडेट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching this video. Have a nice day.